हाजा गाकाव, साल दो हजाजा ट्शाबिस गाजा युद्ध को लगभग ती महीने होने जा रही है लेकिन अभी तक इस्रेल की आईडिय अफ गाजा से हमास लड़ाकों का सफाया नहीं करपाई है हाला कि पिछले 36 गंटों में इस्रेली सेना ने हमास के लड़ाकों के साथ साथ 200 से जादा फिलस्तीनियों को माड़ाला है हैरानी की बात तो ये है कि इस्रेयली सेना पर पिछले दो हफ़तों से अचानक हमास के लड़ाकों ने उत्तरी घाजा और दक्षने घाजा में जबरदस्थ हमले शुरू कर दिये हैं साल के आखिरे दिन 31 दिसमबर 2020 को हमास की तरफ से जारी किये गए इस वीडियो को देखिए जिसमें हमास के लड़ाके इस्रेयल के टैंक पक्तर बन लड़ाकों वाहनों पर बेहद पास से हमले कर रहे हैं हल्मिट पहन रही हैं टैंक 21 दिसमबर 2020 को हमास की तरफ से जारी इस वीडियो को देखिए जिसमें हमास लड़ाके बेहद करीब से इस्रेयली टैंक के उपरी हिस्से पर सीधा हमला कर रहे हैं हमास का दावा है कि यह हमला इस्रेयली टैंकों पर दक्षनी गासा के खान योनस में किया गया है हमास का दावा है कि यह हमला 30 दिसंबर 2020 को इस्रेली टैंकों पर हुआ है इस्रेल के टैंकों पर चुन चुन कर हमले हो रहे हैं क्योंकि इस्रेल का बार्खावा टैंक हमास और घाजा का काल बन चुका है इस्रेल इनी टैंकों से अब तक 800 से ज़ादा सुरंगे तबाह करने ने मदद कर चुका है यही वज़े है कि अब हमास इस्रेल के टैंकों पर बेहद पास से हमले कर रहा है कई बार तो मुश्किल से 20-25 फिट की दूरी से हमास हमले कर रहा है हमास के रॉकेट इस्रेली टैंकों के हैच वाले यानि उपरी हिस्से पर सीथा हमला कर रहे है जिसकी वज़े से टैंक बरबाद हो रहे है अब हमास की तरब से जारी ये वीडियो देखिए जिसमें हमास के लड़ा के घाजा में कविस्तान बन शुके इमारतों के पीछे से इस्रेली सेना पर हमला कर रहे है दावा किया जा रहा है कि इस हमले में कई इस्रेली सेनिकों की भी मौत होई है इसी तरह से हमास ने 28 दिसम्बर 2023 को इस्रेली सेना पर मध्य घाजा में प्यूरिस शनरार्थी शिद्र इलाके में इस्रेली सेना पर हमला किया है टैंक और पैदल सेना पर हमास इसी तरह से हमला कर रहा है दावा किया जा रहा है केस सिलाके में अभी भी इतनी जादा सुरंगे बची हैं जहां से अच्छानक हमास के लड़ाके हमले कर रहे हैं इसी तरह से हमास के लड़ाकों ने 27 दिसंबर 2023 को एक ही हमले में 12 से जादा इसरेली सेनिकों को मारने का दावा किया है हमास का ये वीडियो किस जगह का है ये तो नहीं पता लेकर वीडियो में इसरेली सेना पर हमास के लड़ाकों के हमले साफ देखी जा सकते हैं यही वज़े है कि इस्रैली सेना के मरतावा टैंक के उपर शील्ड लगाई जा रही है ताकि टैंकों को दबाह होने से बचाया जा सके। अब तक इस्रैल के 480 से जादा सैनिक मारे जा चुके हैं। इसकी सबसे बड़ी वज़े हमास की वो सुरंगे हैं जो अभी तक इस्रैल तबाह नहीं कर पाया है। हाना कि नेतन्याहू पिछले हबते घाजा पहुँच गया थे और उन्होंने इस्रैली सेना के कमांडर्स और सैनिकों के बीच काफी वक्त बिता है। नेतन्याहू ने साफ कहते हैं कि अब किसी भी कीमत पर घाजा युद्ध नहीं रुकेगा। चाहें भाले ही घाजा युद्ध लंबा चले। उन्निस लाग फिलिस्तीनी शरणार्थी बन चुके हैं। भूखे, प्यास, बीमारी और बमों के हमलों ने घाजा में फिलिस्तीनों को साखशात नरक में पहुचा दिया है। जरा ये आंखडे देखिए। 7 अक्टूबर से अब दग घाजा में इस्रेली सेना ने 22,000 से जादा हमले किये हैं। जिसकी वज़े से घाजा की 70 फिजदी इमारतें हंडर हो चुकी है। यूएन के आंकडों के मताबिक पूरे घाजा पट्टी में 3,55,000 से जादा इमारतें तबाह और बरबाद हो चुकी हैं। जिसमें कोई रह नहीं सकता है। इसके अलावा स्कूर, कॉलेज के 370 से जादा इमारतें पूरी तरह से इसरेली हमलों में जमीन में दफन हो चुकी हैं। जो इसरेल के खौफ़नाक हमलों का जन्दा सबूत है। 7 अक्टूबर 2023 से अब तक घाजा पट्टी में इसरेली सेना ने हमास के ठिकानों पर जबरदस्थ हमले किये हैं। जिसकी वज़े से 230 से जादा मस्जिदें और पूजा घर घाजा पट्टी में तबाह और बरबाद हो चुके हैं। घाजा में सबसे भीशन और दगनाक हमले इसरेल ने अस्पतालों पर भी किये हैं। क्योंकि इन ही अस्पतालों के नीचे हमास की दरजनों सुरंगे हमास का हैटकौाटर और अड़े बने हुए थे। हमास इन ही अस्पतालों की आड़ में इसरेली सेना पर हमला कर रहा था। इसरेल ने ऐसे 36 में से 26 अस्पतालों को जबरदस्त बंबारी में तबाह का डाला है। घाजा में रोटी के लिए लोग तरस रहे हैं। 20 से 23 लाख लोगों को रोटी नहीं मिल पा रही है। क्योंकि इसरेली सेना ने 11 बड़ी बेकरी तबाह कर डाली है। पूरे घाजा में 17 लाख से जादा फिलिस्तिनी शरुनार्थी मन चुके हैं। हालात ये हैं कि उतरी घाजा के 90 फीसदी जनता भाग गई है। अब तक के आखणों के मताबिक कि किस लाख 822 से जादा फिलिस्तिनी मारे जा चुके हैं। जो साबित करता है कि हमास को इसरेल पर हमले की भारी कीमत चुकानी पड़ रही है। हैरानी की बात तो ये है कि इजरेल के हमलों में मारे गए कुल फिलिस्तीनियों में से 47 फीजदी मरने वाले बच्चे ही है इन्ही हालातों को देख कर हमास, हेजबॉल्ला और एरान अब इस्रेइल से आर पार की जंग का ऐलान कर चुके है लेकिन नेतनियाहू ने साफ चेतावनी देदी है कि कोई जिन्दा नहीं बचेगा लोगमी इम अल करका लफमीं गाम मिट आखल करका, वेशे अनना ऑन शमयम अन्हों रिम लगदा हमास, अन्हों रोईम थहें और अग्या है अन्हों में अजिकी बमलगमा, मामिकी तालखिमा, बड्रोम अर्थुआ और मेंकूमों अखरीं अनकनो इलखमीं अदसोर व्याज़ता टेकनोलोगिया मतकदमत बियुतर उत्तरी घाज़ा पर अज्रेएली वायु सेना के लडाकों विमानों ने हजारो बंब गिराना शुरू कर दिया अज्रेएल की कॉर्पेट बॉमिंग ने देखते ये देखते उत्तरी गाजा में इमारतों को जमीन में दफन कर दिया यहां तक कि उत्तरी गाजा में इस्रेली सेना ने मरकावा टैंक से हमले शुरू कर दिये इस्रेली डिफेल्स फोर्स की रीड मरकावा टैंक पर हमास के लड़ाकों ने भी जबरदस्ट पलटवार किया और कई दरजन्टया लगभग 90 दिन की जंग में दबा कर दिये हमास के लड़ाकों ने सुरंगों से निकल को रुतरी घाजा में हमले किये इस्रैल ने लगभग 90 दिन की जंग में हमास के टॉप कमांडर्स को चुन-चुन कर मारा है अब तक सौ के करीब हमास के कमांडर मारे जा चुके हैं लेकिन जिस तरह से हमास घाजा में पलटवार कर रहा है उससे साफ हो चुका है कि साल 2024 घाजा के लिए बहुत विनाश्यक साबित होने जा रहा है झाल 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 झाल